सपने सपने हर सपने का अपना अर्थ होता है किसी का बुरा किसी का अर्थ अच्छा लेकिन सपने अपने में ही कोई न कोई अर्थ लेकर आता है आज मैं आपको बताना चाहूंगी कि सपने में आम देखना आम क्या होता है इसी रूप में सपने में अगर हमें आम दिखे तो हम हर उचाईयों को पा लेते हैं मतलब हर एक मनोकामना पून होती है जिस प्रकार का हमारा जीवन है उसे सुख में बलता है अगर हमारे मन में कोई मनोकामना चल रही है तो वह पून होती है सब कुछ मिलता है आम दिखने का मिनित और यही अगर आम अगर कच्चा है तो वह दिखना अच्छा नहीं होता जैसे आम भी रूप में दिखें तो वह अच्छा नहीं होता क्योंकि आम भी खटी होती है उसका फल अच्छा नहीं माना जाता लेकिन पका हूँ आम दिखना सपने में बहुत ही अच्छा माना जाता है चाय वो हराम हो चालालाम हो चापीलाम हो किसी वे परकार का पका हूँ आम दिखना बहुत ही शुब होता है अगर किसे गर्ववती इस्तरी को आम दिखे तो उसे समलो पुत्र संतान की उपलब्दी होईगी यह बिलकुन कन्फर्म बात है कि आम दिखना सब के लिए बहुत ही शुब होगा है आम जितना मीथा या कि पकावा होगा उसी के हसाब से सब कुछ आपके साथ होगा अगर जादा मीथा होगा तब की अच्छी लाइफ होगी So that's it for this video we will meet in next one. Bye bye. Peace. झाल झाल